आज एक्सराइज 1.2 हम स्टार्ट करेंगे 1.1 एक्सराइज हमने वह स्टार्ट कर ली थी और 1.2 एक्सराइज को आज हम शुवर करने लगे हैं एक्सराइज 1.2 तो इसमें हमने दो चीनों के बारे में पढ़ना है 1.1 यूनियन अब सेट्स एंड इंट सेक्शन अब सेट्स अगर आपको याद हो तो हमारे चैप्टर का जो नाम है वह है वह है अपरेशन्स अन सेट्स अब पहरी बात तो यह है कि यह अपरेशन्स क्या होते हैं अपरेशन्स जो है वह माधिमेटिक्स की जुबान में तो चीजों के दरम्यान लिंक को जो है वह बोलते हैं ठीक है जी? तो विसाल की तोर पे बेरे बास दो नमबर हैं टू और थ्री को हम एड भी करते हैं सब्ट्रेक करते हैं मुट्प्राइब करते हैं तो यह मुझलिफ आपरेशन्स अम गजा कर दो नमरों को अपस में क्या कर देते हैं? लिंक कर देते हैं ठीक है जी? तो इसी तरह जो आपरेशन्स होते हैं सेट में वो दो किसम के होते हैं दो सेट आपस में यूनियन होते हैं दो सेट आपस में इंटरसेक्शन होते हैं ठीक है जो लफ़ हमारे पास यूनियन है यूनियन ठीक है ये यूनिटी से निकला है और यूनिटी क्या होती है यूनि का जयालम का जो एक मॉटो है Unity, Faith and Discipline तो यह वह ही Unity है तो Unity के मतलब को ही देखते हुए Union का मतलब भी क्या है कि जो दो सेट हैं उन्हें हमने क्या कर देना है एकठा कर देना है मिला देना है ठीक है जी? तो मिसाल के तोर पे अगर मेरे पास एक सेट जो है वो 1, 2, 3 है और मेरे पाँ दूसरा सेट जो है वो 4, 5, 6 है तो अब इनकी Unity हो गई 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो आप देख सकते हैं मैंने इनको क्या कर दिया है मिला दिया है इसी ज़रा जो दूसरा मारे पास Operation है वो है Intersection So Intersection क्या होता है यह जो Section होता है लावस यह भी आप ऐसा हिस्से के मतलब में देते है ठीक है तो पूरा जो Intersection है इसका मतलब यह है कि आपने जो है वो सेट के हिस्से जो है वो कर देने ठीक है लेकिन हम जो है वो एक सेट आरेडी आपको दिया हुए हम जो है वो इसके हिस्से करना चुरू कर देने तो वो सब सेट कर देने हो कर देने है जहां कर इंटर्सेक्शनल सेट का जो मतलब होगा वो यह होगा कि आप मेरिक के पास दो सेट में कोई भी जीज अगर एक जैसी आ रही है तो उसको आपने बहर निकाल लेना वो ही उसका हिस्सा कर लाएगी जा Trek दोर पर 1, 2, 3 और दूसरा है 5-2, 3-4 तो अब देखें दोनों सेट के अंदर 2 और 3 चो ऑना रहा है तो जिसको में भाहर निकाल लेता हूं उसको में द हमने बहर निकाल लेता है तो यह भी इसका हिस्सा þाई और इस खम इस्सा है, तो यह बिसिकली दोनों का सब सेट ही क्या लाएगा, और हम दुसरे इलफास में इसको इंटरसेक्शन भी बहुतेंगे, तो ऐसा एक नया सेट निकाल देना, जो कि दोनों का हिस्सा हो, उसको हम सेट कहिंगा हैं, इंटरसेक्शन भी बहुते हैं, हम अपनी एक्सकाइस को स्टर्ट कते हैं. सैवन क्लास में आपने यूनियन इंटरसेक्शन के बारे में पड़ा था, और अगर किसी को unit section का लबजी मतलब नहीं पता दा तो वह आप मैंने बता दिये जी नहीं हमारा पहला question है verify और इसमें हो कह रहा है कि a union b is equal to b union a जी हमारे पास set जो है वो क्या दिया हुए a is equal to 1, 2, 3 up to 10 और b दिया हुए 7, 8, 9, 10, 11, 11 b इसमें दिया हुए 11 and plus तो यह हमारे सामने मुझूद है अब इनका हमने पहले a union b एक यह चीज़ फाइंड करनी है इसकी left hand side हमारे पास हो जाएगी a union b so a union b का मतलब क्या होता है तर a आ जाएगा union 7, 8, 9, 10, 11, 12 आपने union बीच में डालना है ताकि पता चले दोनों set का union हो रहा है लेकर तर्तीब से आप सारे number लिखनेंगे 1, 2, 3 अचा है एक बात यहां पर note रखनी है तर्तीब से लिखने का मतलब यह है कि जो number set में दिये है वही लिखने है इसका औरके मतलब यह नहीं है कि आप अपनी वर्दी से जो है वह number लिखने शुरू कर देंगे अब जैसे यहां पर 1 से लेकर 10 तक दिया है तो आप 1 से लेकर 10 तक add करेंगे और पिर इस set में 11, 12 लिखने तो वह भी add करेंगे लेकिन इसके लागों कोई extra number आप add नहीं करेंगे तो यह नहीं है तो यह हमने जो है वह इसमें नम्बर जो है वाइट गाद है यह इसी के लिख के लिखने गिलाएगा यूदी ठीक है इसी तरह आप राइट इन साड लेंगे जो है वाँके पास 7, 8, 9, 10, 11, 12 है union 1, 2, 3, up to 10 इसको भी जब आप union करेंगे तो 1, 2, 3, up to 101 यह आपके पास 12 तत्रिक है वाज यह सारे नम्मर लिखने या ड्रेक ऐसे करके आप इसको 12 लिखने एक ही जड़ाएगा बात है तो आप देख सकते हैं दोनों चीज़ें बराबर होगी हैं तो left hand side is equal to right hand side of the pass यह हमारा question number जो है वो one का part number one था इसी तरह इसी part number one को आपने बी के साथ भी solve करना है A intersection B is equal to B intersection A चले मैं दूसरे वाले question को B से solve कर लेता हूँ A is equal to 1, 2, 3, up to 15 और B is equal to 6, 8, 10, up to 20 जी तो मैं left hand side लेने लगा हूँ हो है A intersection B so A intersection B is equal to A आ जाएगा 1, 2, 3, up to 15 intersection 6, 8, 10, up to 20 अचा अब इसमें क्या है intersection में मैंने बताया common लेते हैं यह 15 तक जा रहा है और इसमें 6, 8 यानिके 2 का फर्क है और यह ऐसे चल रहा है तो इसका मादब यह होगा कि अगर आम सोड़ासा देहना शूरू करें तो 1 से लेके 5 तो कोई भी common नहीं होगा क्योंकि यह 6 से start हो रहा है अब यह होगा कि 6 यहां पर है तो 6 common होगा, 7 नहीं है इसके बाद 8 common होगा, 10 common होगा, 12 common होगा, और 14 common होगा 14 के बाद 15 यहां पर आ रहा है, मगर यह 15 तो नहीं आएगा, यह 16 नहीं होगा, यह हमारा A intersection B आ गया, इसी तरह B intersection A जो है, वो यह होगा कि आपने पहले B को लिखना है, 6, 8, 10, up to 20, और इसको intersect करना है, 1, 2, 3, up to 15, 14, so, वही वही सेम बात होजेगी, यह हमारे पास, इसका intersection आगे, तो left hand side is equal to, right hand side, यह हमारे पास इसका असर आगे, आपने इस question को भी A से B करना है, जी तो यह हमारा पहला पहला, जो है वो question था, अब हम दूसरे question की जो है, वो बात कर लेते हैं, काफी असान exercise है, आप already पहल question कर चुके है, question है पादा, x is equal to a, b, c, d, y is equal to b, d, c, f, z is equal to c, f, g, h. जी तो इसको आपने solve करना है, इसको उपर बाड़े के साथ, यह basic कर इसका यह part है, और वो यह same तरीका, आप इसमें फार किसे भी इतना हैंगी, यहांपे तीन हागी है, तो इन के लिए आप जो है, वो कैसे solve करेंगे, सबसे पहले आप left hand side लेंगे, left hand side is equal to x union y union z, अब चुके यह 3 है, जापहले हम y union z मौलूब करेंगे, ठीक है जी? तो y union z is equal to y की value आजाएगी, मारे पास y का set आजाएगा, b, d, c, f, और union z आजाएगा, c, f, g, h. ठीक है, अब इनका union करना है, और union आपको गता है, कठा करके रहें एक साथ, आजाएगा, c, d, f आजाएगा, g आजाएगा, h, यहाँ पर यहाँ नोट आपने करनी है, कि मैंने एडी के बाद e नहीं लिखा, e क्यों लिखा क्योंकि ना e यहाँ पर है, ना e यहाँ पर है, इसका मदब यह हुआ, कि जो चीज मुझूद है, सिर्फ उसी को ही लिखेंगे, और अक्सर स्टुरेंट्स की मिस्टेक ही होती है, कि वो परतीब से लिखते जाते हैं, और कोई नमबर या कोई element नहीं भी होता ता, भी वो उसको डाल लिखते हैं, अब उसके बाद इस चीज को, जो यूनियन जेट आपने महलूं किया है, इसको यूनियन करना है किसके साथ? एक्स के साथ, आप सारा लिखेंगे एक्स यूनियन यूनियन जेट, इसी गुड, अब एक्स जो है, वो बिसी कली क्या है? एक्स जो बिसी क्या है, इसको यूनियन करना है, इसको यूनियन करना है, बी, जी, एच्स यूनियन जेट निकाल लिए, अब इसके बाद इसको बी जो है, वो पार्ट है, एक्स यूनियन यूनियन जेट, अब सबसे पहले आप एक्स यूनियन वाई जो है, वो बालू करेंगे, इसको एक्स क्या है, ए, बी, सी, टी, यूनियन, पाई क्या है आपके पास, बी, डी, सी, ए, ठीक है जी, अब इसको union करें A, B, C, D, F यह इसका unionा आ ज arm है अब इसका union करना है उने है plus c f g h जी तो देखें a b c d f g h यह सारा हमने वो क्या कर दी हुए जी नए अब अगर आप गोर करें तो यह side और यह side equal हो चुपी है और आजा हम कहेंगे कि left hand side is equal to right hand side इसी question को आपने B के साथ भी करना है X intersection Y intersection Z is equal to X intersection Y intersection Z The next question है हमारे पास इसकी चार पार्ट है वेकिन मैं आपको जो है वो तीसरा वाला पार प्राता हूं को बसमें एक चोटी सी जो है वो बात बताने वाली है So, third part है X is equal to minus 1, 0, 2, 4, 5 और Y है हमारे पास 1, 2, 3, 4, 7 और Z है हमारे पास 4, 6, 8, 10 जी, तो इसको मैं आप करूँगा intersection के एसाब से X intersection Y intersection Z is equal to X intersection Y intersection Z जी, तो इसमें मैं बताना है चाहरा हूं कि इसमें देखेंगे है कि इसने ये negative minus 1 बिया हुआ यहाँ आपा So, इसको आपने किस तरह से feels करना है तो इससे पहले हम left hand side को चलते हैं So, left hand side is equal to X intersection Y intersection Z So, जो आपके पास X है, वो, सॉरी हमने पहले क्या find करना है Y intersection Z मानुम करना है So, Y है आपके पास है 1, 2, 3, 4, 7, intersection 4, 6, 8, 10 तो देखें इसमें common क्या है, एक तो 4 common है और इसमें कोई चीज आपको common अदर नहीं आएगी सामनब इसका intersection यह हो गया अब मैं इसी चीज का intersection दुबारा किस के साथ करूँगा X के साथ जो, sorry, मैं इसका intersection करूँगा, X के साथ भी बरकुर मैंने मैंने Y intersection Z मानुम की है तो अब X intersection, Y intersection Z So, X हम के पास आजाएगा, minus 1, 0, 2, 4, 5 and इसका intersection हो जाएगा, किस के साथ जो कि यह है So, मारे पास आजाएगा यहाँ पर सिर्फ जिर्फ 4 क्योंके 4 ही जो है, वो क्या है, को मत है अब आप right and side की बात करेंगे So, right and side is equal to X intersection Y intersection Z So, X intersection Y पहले आपे मालू करना है और यह है, minus 1, 0, 2, 4, 5 intersection Y क्या है 1, 2, 3, 4, 7 अज़े यह question इसलिए मैंने आपको कर वा है क्योंके इसमें जो issue बनता है वो यह बनता है, student समझते हैं यह minus ऐसे ही है, यह one है और यह one है, यह one है, यह भी common है So, एक बात याद रखनी है कि जो यह minus लगा हुआ है, यह ऐसे ही नहीं है minus one एक लएदा नमबर है one एक लएदा नमबर है ठीक है, मैं आपको थोड़ा सा जो है थोड़ा सा आगे जाके क्योंकि यह बात बड़ी class की है आपकी class की नहीं है, लेकिए मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ आप जब आगे जाएंगे तो आप एक new set पढ़ेंगे नया set पढ़ेंगे, उसको बोलते है real numbers ठीक है जी? और real numbers होते हैं, वो मजीद 2 sets का union होते है कौन कौन से? एक होता है rational number और एक होता है irrational irrational इन दोनों के जब union करते हैं तो हमारे पास real number जोगा हो निकलाता है अचा, real number के साथ ही एक हमें चीज दीजे बताई जाती है real line और real line होती है, हमेशा mid में 0 0 की हमेशा right side पर positive number होते है और 0 की हमेशा left side पर negative number होते है तो बताना ये मक्सूद था कि ये minus 1 एक अलएदा number है और 1 एक अलएदा number है ठीक है? तो कभी भी minus 1 और 1 intersection में जब सामने आएंगे तो वो common नहीं लिए देंगे और हमारे students जो हैंगा इसको common दे लिए दे हैं क्योंके उनको ये समझे ही नहीं जाती पार कि ये दोर चीज़ें अलग है वारहल इसमें हमारे पास common क्या आएगा? total 2 common होगा और common होगा पर आप missing intersection y का x intersection y का z के साथ intersection करेंगे तो 24 और intersection 4, 6, 8, 10 तो 24 का इसके साथ intersection होगा तो मैं आपस 4 यहार देगा तो अगें left hand side is equal to right hand side जी तो इसके तक्रीबन 4 part हैं मैंने आपको दो करवाद ही हैं अलाग पेहले मैंने union से tribe intersections है आपने चारों parts को union वाले questions से भी करना है और intersection वाले से भी करना है ताकि आपको इस चीज़ की जो है वो समझ है question number 3 जो है question number 3 वो है वो भी basically हमारे पास A union B intersection C और A union B intersection A union C हमारे पास है so 3 and 4 दोनों एक ही जैसे question है question number 3 and question number 4 और से so मेरा खैला मैं question number 4 पुर्वा देता हूँ क्योंकि उसमें एक empty set भी दिया हूँ है question number 4 क्या है कि अगर A जो है वो 0 हो B जो है वो 01 हो और C जो है वो empty हो तो आपने A union B intersection C is equal to A union B intersection A union C B intersection C पहले मालूम करेंगे B आपका 01 है और intersection empty याद रखें यह empty है empty समराज इसमें कुछ भी नहीं है और यहां 01 है इदर कुछ नहीं यहां 01 है तो दोनों में comment B कुछ नहीं होगा तो जब कुछ नहीं comment होगा तो फिर क्या answer आएगा empty आएगा उसके बाद इसी का आपने दोबारा union के साथ A के साथ क्या करना है union So A जो है वो हुमारे पाँ 0 है और आपने भी B union intersections ही मालूं दी है जोके empty था So यह empty है यह U और मतलब 0 है दोनों का उपने मिलाना है तो जब मिलाएंगे तो यह चीज़ है से बाद जाएगी अच्छा जी अब हमारी right-hand side है A union B intersection A union C यह हमारी right-hand side है पहले मैं यह करूँगा के A union B मालूं करता हूं A जो है वो 0 है और union B जो है वो 0, 1 है तो दोनों का union क्या आएगा 0 भी आएगा और 1 भी आएगा क्यों कहीं कठे होगे फिर हम A union C जो है वो मालूं करेंगे तो A जो है वो हमारे पास 0 है और C जो है वो हमारे पास क्या है empty है union तो यह भी जबहा हम union करेंगे तो हमारे पास क्या हैगा 0 आजाएगा क्योंके यह empty है 0 अब हम A union B को intersect कर रहेंगे A union C के साथ according to this तो हमारे पास A union B की वैल्यू है 01 और A union C की वैल्यू है 0 तो उन्हों का हमने intersect करना है जो हम intersect करेंगे तो आपको पता अब हमारे के रहेगा 0 रहेगा और यह हमारे पास इस की left side is equal to right side हो जाएगी तो बिलकुल यह आपके पास जो है को इंचला हम next lecture में जो है आप डिसकस करेंगे अगर आपको किसी भी किसम का कोई question हो या किसी question में कोई difficulty है तो आप मुझे पूश सकता है 0 0 0 0 0 झाल झाल